तो आज के टाइम पे कैनेडा कौन नहीं आना चाहता है एस्पेशली हमारी कंट्रीज में इंडिया पाकिस्तान जो भी एशियन कंट्रीज है वहाँ पे तो ये ट्रेंट काफी ज्यादा जोरो शोरो से चल रहा है के बहुत लोगों को तो गूमना पसंद है कैनेडा के जाके नाइगरा देखेंगे यह देखेंगे वह देखेंगे तो बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो यहां पर आके टूरिस्ट वीजा या विजिटर वीजा को और फिर्मिट में चेंज करवाने की फराग में है तो यह वीडियो में हम बात करेंगे जी के आप कैसे आसानी से टूर क्या होता है कि टूरिस्ट वीजा और वीजिटर वीजा वीजा एक ही होता है लेकिन इन दोनों चीजों में बहुत ही बड़ा जो है डिफरेंस होता है टूरिस्ट वीजा घूमने वाला वीजा के हमें लेकिसे के हमें कैनेडा गूमने जाना है यूएस गूमने जाना है उसके लिए होता है लहसे कि आपका कोई बाई वैं या आपका कोई भी रिष्टेदार यहां पे रहता है या आपका कोई फ्रेंड यहां पे रहता है वो उसका कोई marriage है कोई बॉट्टेश पाटी है कोई भी ऐसा celebration है तो वो चीज़ को विजिट करने के लिए आप वहां पे आ होता है कि तूरिस्ट वीजा में आपको इंविटेशन लेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती लेकिन अगर आप विजिटर वीजा लगा रहे हो कि लेट से मैं स्टूरेंट हो अगर मैं अपने पेरेंट्स का वीजा लगाना चाहता हूं तो मुझे उनके लिए जो सबसे मेन तूरिस्ट वीजा लगवाना है या विजिटर वीजा लगवाना है लेट से दोनों के लिए डॉकुमेंट की बात करते हैं तो दोस्तों नौट इवन कैनेडा दुनिया की कोई भी कंट्री का अगर आपको वीजा चाहिए तो आपको तीन कैटेगरीज के डॉकुमेंट्स चाहिए रहते हैं बहुत सारे डॉकुमेंट्स होते हैं लेकिन मैं नौर्मली इनको तीन कैटेगरीज में बांट लेता हूं सबसे पहला होता है जी परपस परपस के आप वहां पे कंट्री में जहां पर भी जाना जाते हो वहां पर जाना क्यों चाहते हो असल में चाहे आपको शो करना पड़ता है परपस ऑफ विजट चाहे आपको घूमने जाना है जो भी टूरिस्ट वीजा वाले हैं उनको तो होना चाहिए कि आपके पास जो भी ट्रैवल के आपको किसी भी परपस के लिए यहां आपको किसी भी परपस के लिए करना है कोई फरेंड को मिलना है जिनके आफिसेस इंडिया में हैं हमारी उद्र कांटरीज में यहां पर भी हैं तो आपको यहां का purpose जो है वो clear होना चाहिए एक चीज सेकंड चीज आपके financial documents financial documents बहुत ज्यादा important हैं आपका कोई भी वीजा लेने के लिए क्योंकि कहीं ने कहीं अगर हम अपनी country से यहां पे आ रहे हैं तो financial यानि के पैसा पैसा कौन लगाएगा कि आप खुद लगा रहे हो तूरिस्ट वीजा वालों के लिए तो invitation यहां पे है नहीं तो उनको तो खुद का ही फंड शो करना पड़ेगा अब आप फंड कैसे शो करेंगे तीन चार तरीके होते हैं उसके सबसे जो मेन होता है वो होती आपकी bank statement bank statement नए funds कभी भी उसमें शो मत कीजिए अपने एक transaction पांच लाग की किसी से भी लेकर उधारे डाल दिए वो transaction आपने निकाली और अपना जो लगा दिए bank statement लगा दिए एक transaction ही उसमें highlight होती रहेगी के पांच लाकी हुई है दो लाकी पांच जो भी हुई है तो अगर आप प्लान कर रहे हो किसी बड़िया country का यूएस का यूरोप का या कैनेडा का वीजा प्लाई करने के लिए अपनी bank statement को ready कीजिए तीन चार पांच महीने लगा के normally तीन महीने के statement मांगते हैं तो तीन महीने तो at least आपके उसमें transactions continuously आने चाहिए कि कभी withdraw हो गया कभी deposit हो गया 2400-5000 की transaction हर week में घूमनी चाहिए ऐसे करके आप अपनी bank statement को ready कीजिए secondly आपके job, job करते हो, business करते हो, आपकी जो money है वो आ कहां से रही है, पैसा कमा कहां से रही है उसका valid source आपके पास होना चाहिए job कर रहे हो तो आपकी job के face up हो गए, आपकी salary slips जिनको बोल देते हैं हम लोग right और उसके इलावा experience letter हो गया जिस पे आप permission लेके आओ company से के भाई आपको छुटी दे रहे हैं वो right उसके बाद में जो भी आपके financially documents में आप अपनी गाड़ी का जो भी हम दिखा सकते हैं कि मेरे पास यह property पड़ी है घर पड़ा है तो यह सारी कि सारी जो भी आप गोल्ड पड़ा है आप financially stable हो आपको यह प्रूफ करना आना चाहिए ग्रीब फाइल्स को वो कहीं न कहीं हटा देते हैं जाहे आपके travel pay expenses हो ना हो लेकिन आपको अगर इन countries में वीजा चाहिए आपको कम से कम कम से कम इंडिया के हिसाब से 5-7 लाक तो कम से कम मैं बोल्डों के शो करना चाहिए क्योंकि अगर आज के टाइम पर बात करेंगे तो देड़ लाक की तो वन वे की टिकेट आती है जी Canada यूएस की सवा लाक देड़ लाक के आसपास वापिस जाने की भी आपको शो करनी पड़ेगी केतने फंड्स आपके पास हैं तीन लाक तो फिर दो तीन लाक तो उपर होना चाहिए ना यहाँ पर रहने के लिए खाने के ल सेविंग एकाउंट है जो भी आपकी मतलब के उसमें ट्रांजेक्शन जाती है वह बैंक स्टेटमेंट साब लगाई है ताके आप उनको प्रूफ कर सकें कि भाई हम यहां पर सुखी है अच्छा पैसा कमा रहे हैं आपकी कंट्री जस्ट घूमने जा रहे हैं हम वापीस आ हो गया सैकेंड आपको इस हिसाब से यह सारे डॉकुमेंट जो लगा के जो मैंने बताएं हैं अपने फानेशल क्लियर करने हैं और हर्ड कैटेगरी आती है जी आपके टाइप्स आपकी होम कंट्री के साथ कहीं ना कहीं इसको आप फाइनेशल के साथ रिलेट कर सकते हो सीम में आपके पिसमस के डॉकुमेंट्स जॉब के डॉकुमेंट्स ताके आप यह प्रूफ कर सकें कि हमें वहां पर रुकना नहीं है फानेशल में भी सेम कहीं ना कहीं डॉकुमेंट लगेंगे इस कैटेगरी में भी सेम लगेंगे अब आप कैसे कर सकते हो जॉब कर रहे हो या वहां पर student हो रहे तो आपको पतर चलेगा ना जब आप किसी काम से छुटी लेके जाओगे आप छोड़के नहीं जा रहे काम तो आप permission लेके जा रहे हो इसका मतलब आपके पास established business है जिसमें आप 2-4,00,00 रुपया कमाते हो या turn over करते हो हर मही में तो इसका मतलब आपका अच्छा खासा काम वहां पर चल रहा है तो आप वापिस जाओगे वहां पर आपके parents वहां पर हैं ये भी valid reason होता है कि आप अपने parents की take care करने के लिए और कोई भी नहीं है तो आप वहां पर रूखोगे वापिस जाओगे अपने parents के पास आपकी family है अगर आप अकेले visit करोगे वापिस आजाओगे बारबर मैं यह चीज रिपीट कर रहा हूं क्योंकि यही दोनों चीज़ों के ऊपर ही आपका वीजा लगता है purpose और financials और आपका जो भी tie-ups है तो यह चोटी सी वीडियो जो भी मैंने बनानी थी मैं आप को बतांगे कि बहुत सारे मुझे पत documents इकठे कीजिए fraud में मत पढ़िए और इसके आगे एक वीडियो बनाऊँगा जो के कहीं ना कहीं fraud से related होगी real life experience किसी का सामने आया है तो वो भी share करूंगा मैं आने वाली वीडियो में तो आने वाली वीडियो के लिए चैनल को subscribe भी करके रखें आप notification bell को on करें और कोई भी आपको tourist visa visitor visa के regarding help चाहिए तो आप मुझे instagram के ओपर reach कर सकते हो invitation letter कैसे बनाना है वो सारी चीजे वो भी वीडियो अल्लेडी पढ़ी है तो आप देख सकते हो चाहिए तो शुक्रिया जी आपका वीडियो देखने के लिए मिलते हैं next video